आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने लोगों से प्रदूषण घटाने के लिए पैदल चलने और साइकिल का इस्तेमाल करने की अपील की। देश में कोविड नाइन्टीन से ठीक होने वालों की दर अट्ठासी प्रतिशत से ज्यादा हुई। प्रदेश में भी कम हुआ कोरोना का संक्रमण। राज्य की अट्ठाईस विधानसभा सीटों पर प्रचार चरम पर, मतदान जागरूकता के प्रयास भी हुए तेज। दिव्यांगों को बसों के किराये में पचास फीसदी छूट देने के मामले में मध्यप्रदेश देश में अव्वल। और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज सुनिए खंडवा जिले में लड़कियों की पढ़ाई के लिए की जा रही पहल पर खास रिपोर्ट। अब समाचार विस्तार से। पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने आज कहा कि केंद्र सरकार ने वायु प्रदूषण से निपटने के लिए कई कदम उठाए हैं। श्री जावड़ेकर ने फेसबुक पर एक लाइव कार्यक्रम में कहा कि प्रदूषण की समस्या प्रत्येक देश में है और भारत में प्रदूषण के प्रमुख कारण परिवहन, उद्योग, कचरा प्रबंधन, धूल और पराली का जलना है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि देश में दो लाख से ज्यादा ई वाहन हैं और वे खुद भी ई वाहन का इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि जब भी संभव हो पैदल चलना चाहिए या साइकिल का इस्तेमाल करना चाहिए। उन्होंने लोगों से अधिक से अधिक वृक्ष लगाने की अपील की। देश में कोविड नाइन्टीन महामारी से ठीक होने की दर अट्ठासी प्रतिशत हो गई है, जो एक बड़ी उपलब्धि है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि इस समय देशभर में सात लाख तिरासी हजार रोगियों का इलाज चल रहा है और मृत्यु दर एक दशमलव पांच दो प्रतिशत हो गई है, जो दुनिया में सबसे कम है। इधर प्रदेश में अब तक एक लाख तैंतालीस हजार से ज्यादा लोग स्वस्थ हो चुके हैं, जबकि सक्रिय प्रकरणों की संख्या घटकर तेरह हजार के करीब पहुंच चुकी है। होशंगाबाद में कल तेईस नए संक्रमित मिले हैं, वहीं अड़तीस मरीज ठीक हुए हैं। शाजापुर में आज कोरोना के बाईस नए मरीज मिले हैं। नए मरीजों को मिलाकर जिले में अब तक एक हजार एक सौ सड़सठ मरीज मिल चुके हैं। आगरमालवा जिले में दो, मंडला में चार, खंडवा में पांच, श्योपुर में छह, शहडोल में पंद्रह और मंदसौर में पंद्रह नए मरीज मिले हैं। छिंदवाड़ा से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में आज दस नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। वहीं इससे ढाई गुना यानी पच्चीस मरीज स्वस्थ होकर घर लौटे हैं। अनूपपुर में कल प्राप्त सत्तासी नमूनों की रिपोर्ट में पांच लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। अशोकनगर में तीन नए मरीजों के साथ संक्रमितों की संख्या पांच सौ इक्यावन हो गई है। हालांकि इनमें से चार सौ अट्ठानवे मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। कोरोना से बचाव के लिए प्रधानमंत्री द्वारा शुरू किए गए जन आंदोलन को व्यापक समर्थन मिल रहा है और समाज में जागरूकता के लिए प्रयास तेज हो गए हैं। इसी कड़ी में भारतीय प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी एवं मार्कफेड के एमडी पी नरहरि ने लोगों से कोविड नाइन्टीन से बचाव के उपाय अपनाने की अपील की है।
मेरा आप सभी से अनुरोध है कि मास्क अनिवार्यता जरूर पहनें और खासतौर पर जब आप किसी से मिल रहे हैं, जब पब्लिक कांटेक्ट में आ रहे हैं तो मास्क बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नंबर दो, ये भी इंपॉर्टेंट है कि हम जब तक बहुत ज्यादा जरूरी ना हो पब्लिक में यानी कि जनता के बीच में किसी सार्वजनिक स्थानों पर बिल्कुल नहीं जाएं और अगर जाएंगे भी तो सोशल डिस्टेंसिंग इसका पालन करें। और तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है कि समय समय पर अपने हाथों को जो है किसी सैनिटाइजर से या फिर साबुन से जरूर अच्छे से धो लें।
प्रदेश की 28 विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनावों के लिए प्रचार चरम पर है। भाजपा, कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी के साथ ही निर्दलीय उम्मीदवार भी चुनाव प्रचार में पूरी ताकत झोंक रहे हैं। शिवपुरी के पोहरी में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने रैली को संबोधित करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ पर कई जनहितैषी योजनाओं को बंद करने का आरोप लगाया। उधर मुरैना में केन्द्रीय कृषि मंत्री नरेन्द्र सिंह तोमर की मौजूदगी में बसपा नेता सोबरन सिंह सिकरवार अपने समर्थकों के साथ भाजपा में शामिल हो गए। वहीं अशोकनगर में कांग्रेस ने रिटर्निंग अधिकारी पर भाजपा प्रत्याशी की मदद का आरोप लगाया है। कांग्रेस के पूर्व विधायक निशंक जैन ने कहा है कि भाजपा प्रत्याशी के नामांकन की तीन आपत्तियों को रिटर्निंग अधिकारी ने बिना किसी ठोस वजह के खारिज कर दिया।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दिव्यांगों को बसों के किराए में पचास फीसदी छूट देने के मामले में मध्यप्रदेश देशभर में पहले स्थान पर है, जबकि दिव्यांगों को यूडीआईडी कार्ड देने में प्रदेश दूसरे नंबर पर है। इस मामले में आंध्रप्रदेश शीर्ष पर है। निःशक्तजन कल्याण विभाग के आयुक्त संदीप रजक ने आकाशवाणी से चर्चा करते हुए कहा कि राज्य में अब तक छह लाख साठ हजार लोगों को दिव्यांगता प्रमाण पत्र जारी किए गए हैं। इनमें से पांच लाख निःशक्तजनों को यूडीआईडी कार्ड भी दे दिए गए हैं।
के आधार पर जो है उनको बसों में जो है यहां पर परिवहन विभाग ने जो है छूट देने का उसमें कर दिया है। तो पचास प्रतिशत छूट जो है बसों में मिलती है उनको। बसों में सभी प्रकार की प्राइवेट निजी जो भी हो सरकारी सभी में उनको पचास प्रतिशत छूट मिलती है और पांच सीटों का आरक्षण रहता है उनका।
दरअसल केन्द्र सरकार के निर्देश हैं कि हर दिव्यांग का यूडीआईडी कार्ड स्पेशल पोर्टल में दर्ज होना चाहिए। इसके चलते छह महीने से दिव्यांगों के प्रमाण पत्र पोर्टल में अपलोड किए जा रहे हैं। कोरोना महामारी के दौरान दूसरे प्रदेशों से आए प्रवासी श्रमिकों के परिवार के दिव्यांग सदस्यों को भी इसमें जोड़ा गया है। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के सड़सठवें अंक में सुनिए खंडवा जिले के आदिवासी इलाकों में बालिकाओं की पढ़ाई के लिए की जा रही पहल पर खास रिपोर्ट। अच्छी खबर में आप हर रविवार रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है।
ये पहल करने वाले मुश्त समाज सेवा संस्था के प्रमुख तौशीफ खान ने बताया है कि हम ऐसी बालिकाओं के सपने पूरे करने का प्रयास कर रहे हैं जो आर्थिक तंगी की वजह से शिक्षा से वंचित रह जाती हैं।
खालवा जो कि एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर दस में से सिर्फ दो ही लड़कियां पढ़ पा रही है और हमने सभी साथियों ने मिलकर तय किया था कि खालवा में बालिका शिक्षा को लेकर हम एक बड़ा प्रयास करेंगे, जिसके तहत हम सभी साथियों ने मिलकर थाउजेंड एंड you करके, जो कि दिल्ली की एक संस्थान टाइसिया फाउंडेशन और मुश्त संस्थान खंडवा, हमने मिलकर बनाया और उस अभियान में हमने ये तय किया कि हम ऐसी एक हजार लड़कियों को पढ़ाएंगे जो स्कूल से दूर है और शिक्षा से बहुत दूर है।
इस पहल में पलायन करने वाले परिवारों की बुजुर्ग और एकल महिला अभिभावक, पढ़ाई बीच में छोड़ने वाली या फिर आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों की बालिकाओं को शामिल किया गया है। मौजूदा सत्र में अम्बाड़ा, बावड़िया, बाराकुंड, सालीढाना, पिपलिया, भावलिया इलाकों से करीब 25 बालिकाओं का चयन किया जा रहा है। बालिकाएं भी इस पहल से काफी खुश हैं।
मेरा नाम लक्ष्मी बघेल है। मैं ग्राम बाराकुंड से हूँ। मेरी आर्थिक स्थिति इतनी ठीक नहीं थी कि मुझे पढ़ा है घर से। मेरा पढ़ने का सपना था, शासकीय सेवक बनना चाहती हूँ। मैं सामुदायिक शिक्षा क्लास अटेंड कर रही हूँ, मैं पढ़ भी रही हूँ और बच्चों को पढ़ा भी रही हूँ। तो मुझे बहुत खुशी हो रही है कि वन थाउजेंड यू के तहत मुझे पढ़ने का मौका मिल रहा है, आगे बढ़ने का मौका मिल रहा है।
मैं शीला साठे ग्राम बावड़िया से हूँ। मैं कक्षा ग्यारहवीं की छात्रा हूँ। मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ। मेरी आर्थिक स्थिति इतनी बेहतर नहीं है कि मैं अपना सपना पूरा कर सकूँ। मैं पिछले डेढ़ हफ्ते से सामुदायिक शिक्षा केंद्र हुनर की पाठशाला में पढ़ने आ रही हूँ। मुझे यहाँ सीखने को, पढ़ने को, आगे बढ़ने के लिए अवसर मिल रहे हैं।
खालवा विकासखंड बालिकाओं की शिक्षा के मामले में पिछड़ा है और आज भी कम संख्या में ही बालिकाएं पढ़ पा रही हैं। इसलिए ये पहल सराहनीय और आदिवासी समाज को नई दिशा दे सकती है। खंडवा से हीरालाल लोंगरे के साथ समाचार कक्ष से मैं दीपा सिंह।
शक्ति की आराधना के नौ दिनों तक चलने वाले पर्व का आज दूसरा दिन है। आज देवी के ब्रह्मचारिणी स्वरूप की पूजा अर्चना की जा रही है। राजधानी भोपाल में विभिन्न देवी मंदिरों में श्रद्धालु सुबह से देवी दर्शन के लिए पहुंचने लगे हैं। देवास में माता टेकरी स्थित प्राचीन मंदिरों में कोरोना संक्रमण के चलते भक्तों के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं। उधर सतना के मैहर में एडिशनल एसपी सुरेंद्र कुमार जैन ने मेला परिसर के सभी हिस्सों का जायजा लेते हुए लोगों को मास्क लगाने की हिदायत दी। आगरमालवा स्थित मां बगलामुखी मंदिर में कोरोना संक्रमण के उपायों का इस्तेमाल करते हुए श्रद्धालु देवी दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं। नीमच में भी नवरात्रि उत्सव समितियों ने इस बार गरबा और अन्य सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन नहीं किया है। मंडला में नवरात्रि के दूसरे दिन मंदिर के गर्भगृह में श्रद्धालुओं के प्रवेश पर प्रतिबंध लागू है। हालांकि इसके बावजूद श्रद्धालु भक्ति भाव के साथ मंदिरों में दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। उच्चतम न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े ने आज मंडला जिले में स्थित कान्हा राष्ट्रीय उद्यान का भ्रमण किया। कांग्रेस ने प्रदेश में होने वाले उपचुनाव के लिए स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी है। इसमें राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा का नाम भी शामिल है। सांची विधानसभा उपचुनाव के लिए ऑब्जर्वर की उपस्थिति में आज मतदान दलों का रैंडमाइजेशन किया गया। अशोकनगर से भाजपा प्रत्याशी जजपाल सिंह जज्जी सहित पंचायत सचिवों के खिलाफ आचार संहिता उल्लंघन का मामला दर्ज किया गया है। ग्वालियर जिले में मतदाता जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। अनूपपुर में कलेक्टर ने आज आईआईटी और नीट परीक्षाओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले प्रतिभाशाली विद्यार्थियों को सम्मानित किया। धार जिले के चालीस विद्यार्थियों ने नीट परीक्षा उत्तीर्ण की है। वहीं शहर के छब्बीस विद्यार्थियों को इस परीक्षा में सफलता मिली है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकर ने लोगों से प्रदूषण घटाने के लिए पैदल चलने और साइकिल का इस्तेमाल करने की अपील की। देश में कोविड नाइन्टीन से ठीक होने वालों की दर अट्ठासी प्रतिशत से ज्यादा हुई। प्रदेश में भी कम हुआ कोरोना का संक्रमण। राज्य की अट्ठाईस विधानसभा सीटों पर प्रचार चरम पर, मतदान जागरूकता के प्रयास भी हुए तेज। दिव्यांगों को बसों के किराये में पचास फीसदी छूट देने के लिए मध्यप्रदेश देश में अव्वल। और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज आपने सुनी खंडवा जिले में आदिवासी बालिकाओं की पढ़ाई के लिए की जा रही विशेष पहल पर खास रिपोर्ट। इस बुलेटिन में इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।